जय भीम दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट है तो मेरी अपील है कि इस वीडियो को पूरा देखें। आप सब जानते हैं कि द न्यूज़ बीक का नाम पहले द शूद्रा था और द शूद्रा के नाम से ही हमारी वेबसाइट, फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल अभी भी काम करते हैं, जबकि द न्यूज़ बीक के अपने अलग से ट्विटर हैंडल और फेसबुक पेज हैं, जबकि यूट्यूब चैनल का नाम भी द न्यूज़ बीक है। लेकिन हमारी जो ब्रांडिंग है द शूद्रा, हमारा लोगो, हमारा नाम और हमारे पेज की जो डिस्क्रिप्शन है उसका पूरी की पूरी कॉपी करके हमारे नाम पर एक फ़र्ज़ी फेसबुक ग्रुप बनाया गया और द शूद्रा नाम इस्तेमाल करके हमको बदनाम करने की कोशिश हुई है। ये मुझे कल किसी ने बताया, किसी ने मुझे व्हाट्सएप किया कि आपके फेसबुक पर हम ये ग्रुप में जब जाते हैं तो वहाँ पर हमको ये जब ग्रुप में हम ज्वाइन करते हैं, देखते हैं तो बहुत ज़्यादा अश्लील कंटेंट मिलता है, porn video, clips, sexual activities, nudity, ये सब कंटेंट, उसके लिंक और तमाम तरीके की जो अश्लील सामग्री है वो हमें द शूद्रा नाम के फेसबुक ग्रुप में देखने को मिली। और इसके बाद से ही आ, मैंने कोशिश की कि मैं इसे फेसबुक को रिपोर्ट करूं, तो मैंने इसे फेसबुक को भी रिपोर्ट किया, उनको अपनी शिकायत भेजी और मैंने बाकी साथियों से भी अपील करी कि भाई आप इसको रिपोर्ट करें, आप इस लिंक पर जाकर क्लिक करें और इसको रिपोर्ट करें, क्योंकि ये हमारे नाम पर अश्लीलता फैलाने की कोशिश कर रहा है और हमें बदनाम करने की साजिश की जा रही है। आज आ, मैंने जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली, आ, मुझे आ, उसके बाद Police में आ, शिकायत दर्ज करानी पड़ी। मैंने आज cyber Police में शिकायत दर्ज करा दी है और इस ग्रुप के जो लोग हैं, एडमिन और मॉडरेटर हैं, मैंने उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा दी है। आ, आप सोचेंगे कि ये आ, क्या कोई बहुत बड़ी बात है जो मुझे इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करनी पड़ रही है। दरअसल देखिए, हम आ, अपनी कंटेंट को लेके, हम अपनी क्वालिटी को, रिसर्च को लेके, फैक्ट्स को लेके, प्रेजेंटेशन को लेके हम बहुत संजीदगी से काम करते हैं। अगर आप the news beak, the Shudra के काम को देखते हैं तो आपको इसका अंदाज़ा होगा। हम कभी भी भड़काऊ भाषा, भड़काऊ बयानबाजी, अश्लील कंटेंट या मिसलीडिंग थंबनेल या फिर कहीं किस तरह की अभद्र भाषा का इस्तेमाल नहीं करते हैं और कंटेंट की क्वालिटी और फैक्ट्स पर भी हम हमेशा ध्यान देते हैं। इसलिए हम अंबेडकरवादी पत्रकारिता के क्षेत्र में खास पहचान रखते हैं। The Shudra, the news beak की एक अपनी अलग पहचान है, लेकिन हमारे नाम का इस्तेमाल करके कोई व्यक्ति इस तरह की फूहड़ कंटेंट को भेज रहा है और हमारे नाम को बदनाम कर रहा है, ये चिंता की बात इसलिए है क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये जो ग्रुप है ये हम ही चलाते हैं, क्योंकि इस ग्रुप में बहुत बड़ी संख्या में लोग जो हैं वो शामिल हैं। इस ग्रुप में एक लाख बानवे हज़ार पाँच सौ लोग इसमें ज्वाइन कर चुके हैं, यानी कि करीब दो लाख लोग इस ग्रुप में शामिल हैं।
आप ये आंकड़ा देखिए, हमारे जो फेसबुक पे हमारे लाइक हैं वही दो लाख के आसपास हैं, जबकि ये जो ग्रुप है इसमें दो लाख लोग शामिल हो चुके हैं। यानी कि जो व्यक्ति फेसबुक पेज पर द शूद्रा का पेज सर्च करता होगा तो उस पेज के साथ साथ ये द शूद्रा का लोगो, द शूद्रा की ब्रांडिंग और नाम वाला एक फेसबुक ग्रुप उनको दिखाई देता है और बहुत सारे लोग इस आ, आ, भूल में उसको ज्वाइन कर लेते हैं कि ये शायद the Shudra Sumit Chauhan the news beak ये लोग चला रहे हैं। और मुझे यहाँ तमाम जो ज़रूरी खबरें हैं, बहुजन समाज के साथ हो रहे भेदभाव से जुड़ी खबरें देखने को मिलेंगी। तो दो लाख से ज़्यादा लोगों ने इसको ज्वाइन कर लिया है। और मेरी नज़र कल पड़ी तो मैं काफ़ी परेशान हुआ और जब मैंने कंटेंट को देखा तो मुझे लगा कि ये मुझे और मेरे ग्रुप यानी द शूद्र और द न्यूज़ बीक को बदनाम करने की कोशिश है, क्योंकि इस तरह का कंटेंट देखकर कुछ लोगों को लगता है कि हम इस तरह की सामग्री वहाँ साझा कर रहे हैं, अम्बेडकरवादी पत्रकारिता को बदनाम कर रहे हैं और ये हमारे लिए परेशान करने वाला है। आज जब मैंने ट्विटर पर ये सूचना साझा करी कि मैंने इस फेसबुक ग्रुप के एडमिन और मॉडरेटर और जो इसको चलाने वाले लोग हैं उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा दी है, शिकायत भेज दी है, उसका स्क्रीनशॉट मैंने डाला। तो एक कमेंट आया, विशाल कुमार रॉय हैं, इन्होंने लिखा है कि बहुत सही किया, मैं भी देखा, जब मैंने भी देखा तो गाली आपको ही और आपके पूरे बहुजन जमात को देने लगा था। मुझे कल सही जानकारी मिली कि वो पेज फेक है, सॉरी ब्रो। तो विशाल लिख रहे हैं कि उनको भी ये लगा था कि ये जो पेज है, ये व्हाट्सएप ग्रुप ये हम लोग चलाते हैं और हम इतनी फूहड़, इतनी घटिया भाषा, अश्लील content, porn videos, clip, sexual activity, nudity, ये सब हम शेयर कर रहे हैं, तो ये हमारे लिए कितनी बदनामी की बात है कि हम हम हमारे बारे में लोग ऐसा सोच रहे हैं। उनको ऐसा लगता है कि ये शायद हम लाइक्स पाने के लिए, फॉलोवर बढ़ाने के लिए या क्लिक बेट के लिए, पैसे कमाने के लिए हम इस तरह का कंटेंट साझा कर रहे हैं। ये हमारे बारे में एक मैसेज गया है, तो ये हमारी ब्रांड वैल्यू को, हमारे नाम को, हमारी ऑर्गेनाइजेशन को, मेरे पर्सनल अपनी छवि को धूमिल करने, उसको परेशान करने वाली खबर थी। इसलिए मैंने इन तमाम लोगों के ख़िलाफ़ जो है वो Police में शिकायत दर्ज की है। और इस पेज को जो चलाने वाले लोग हैं, इनके उसमें एडमिन और मॉडरेटर के जो नाम हैं उसमें बाबा साहब की एक फ़ोटो लगा के भीमराव अंबेडकर नाम लिखा है, जो इसमें एडमिन है, जो मुमकिन है कि वो फेक आईडी होगी। उसके अलावा गौरव गौरव करके हैं, वो भी एक फेक आईडी की तरह नज़र आते हैं, क्योंकि उसमें अजीब गरीब चेहरे का फ़ोटो है। जनता का मूड, उसमें भी एक अजीब फ़ोटो है और वो भी ओरिजिनल मुझे आईडी नहीं लगती है। एक अरविंद कुमार है जिसमें रियल व्यक्ति हैं, लेकिन वो कौन है मैं उनको नहीं जानता। अमिताभ परमार हैं जिसमें बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की फ़ोटो है, लेकिन मुझे लगता है ये सभी के सभी जो लोग हैं ये फेक आईडी वाले लोग होंगे। लेकिन मैंने अपनी जो छानबीन की, लोगों से बात की तो पता चला कि इसको चलाने वाले जो लोग हैं उनमें कोई एक आशीष नाम का व्यक्ति है जो कि दिल्ली में है और यूपी का रहने वाला, लेकिन दिल्ली में है। तो दिल्ली Police के वरिष्ठ अधिकारियों से आज मैंने बात की।
और काफ़ी सीनियर जो आईएएस ऑफिसर हमारे जानने वाले लोग हैं उनको मैंने शिकायत की, cyber सिक्योरिटी को मैंने शिकायत की। तो उनका कहना है कि वो जल्द इस मामले में लीगल प्रोसीडिंग करेंगे और जो ये आरोपी हैं इनके खिलाफ कार्रवाई होगी और जल्द इन लोगों की गिरफ्तारी होगी। तो मैं उन लोगों को ये कहना चाहता हूँ जिन्होंने ये काम किया हमारे नाम पर कि अब आपको हम जो हैं छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि आप हमारे नाम पर इतनी गंदगी फैला रहे हैं, हमें बदनाम कर रहे हैं। तो ये कानून की नज़र में ये अपराध है। किसी का फेक नाम लेना, किसी की आईडी चुराना, किसी की फेक प्रोफाइल बना के लोगों को बरगलाना, फेक न्यूज़ फैलाना, अश्लील कंटेंट फैलाना, ये सब cyber क्राइम है, ये अपराध है और आपको इसकी सज़ा मिलेगी। और मैं इस आ, आ, कल भी मैंने लिखा था, लोगों से रिपोर्ट करने को कहा था, मुझे लगा था कि शायद ये लोग जो इसको चलाने वाले लोग हैं ये आ, अपनी गलती को मानेंगे और इस ग्रुप को या तो बंद कर देंगे या इसकी ब्रांडिंग चेंज कर देंगे ताकि आ, हमारे ऊपर इसका कीचड़ ना आए, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। तो मुझे मजबूरी में Police के पास जाना पड़ा और मैंने इसमें Police में शिकायत दर्ज कर दी है। तो आने वाले दिनों में इस इन आरोपियों के खिलाफ जल्द सख्त कार्रवाई की मुझे उम्मीद है। Police ने मुझे भरोसा दिलाया है कि इन पर कार्रवाई होगी। मेरी बस आपसे अपील है कि The Shudra और द न्यूज़ बीक हमेशा अम्बेडकरवादी पत्रकारिता को समर्पित है। हम हमेशा इस बात का ख्याल रखते हैं कि हमारी भाषा, हमारी प्रस्तुति, हमारा कंटेंट, हमारा ग्राफिक्स, हमारे फैक्ट्स, हमारी हिस्टोरिकल रेफरेंसेस, हमारी तस्वीरें, वीडियो, कुछ भी जो हमारा मटेरियल है वो किसी भी मामले में इस तरह की फूहड़ता को प्रदर्शित ना करे, अश्लील कंटेंट ना हो, कोई भी इनकरेक्टनेस उसमें ना हो, क्योंकि हम बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के नाम का आ, आ, उनका अनुयायी हैं और उनके नाम को फॉलो करते हुए हम अंबेडकरवादी पत्रकारिता करने की बात करते हैं। तो हमारे ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, हमारे ऊपर ये जिम्मेदारी कि हम हमारे पुरखों की पत्रकारिता, जिसमें बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर, रामासामी नायकर पेरियार, मान्यवर कांशीराम साहेब और उससे भी पीछे आप जाएंगे तो राष्ट्रपिता ज्योतिबा फूले, तमाम लोग पत्रकारिता करते थे। उन्होंने अपने जीवन के काफ़ी वर्षों तक पत्रकारिता की, अखबार निकाले, मैगजीन्स निकाली। तो हम उस विरासत को आगे बढ़ाने की मुहिम में लगे हुए हैं। इसलिए हमारी जिम्मेदारी है कि हम अच्छा कंटेंट दें, अच्छे से ख्याल रखें इन बातों का कि किस तरह का घटिया कंटेंट ना आ पाए, हम उसका ख्याल रखते हैं। तो इसलिए मेरी अपील है जिन साथियों जो दो लाख लोग इस ग्रुप में जुड़े हैं, या तो आप, आप अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो कम से कम उस ग्रुप को छोड़ दें या हमारे बारे में इस तरह की छवि ना बनाएं, हमारे बारे में ऐसा ना सोचें कि हमने क्लिक बेट के लिए, पैसे कमाने के लिए या जानबूझकर इस तरह की फॉरवर्ड कंटेंट, अश्लील कंटेंट और उसके लिंक्स और न्यूडिटी को हमने यहाँ शेयर किया है। हमने ऐसा नहीं किया। और आपसे अपील है कि आप जब फेसबुक पर द शूद्रा सर्च करें तो द शूद्रा का पेज आपको लाइक करना है। हमारा पेज है जिस पर पचास हज़ार के आसपास लाइक और दो लाख दस बीस हज़ार के आसपास फॉलोअर्स हैं और वो न्यूज़ एंड मीडिया वेबसाइट करके उस पर लिखा आता है। और द शूद्रा की प्रोफाइल आप देखेंगे तो उस पर आपको बाबा साहब का हमारा था इमेज दिख जाएगी और आप नीचे कंटेंट भी कम से कम एक बार देख लें कि किस तरह का कंटेंट पो, पोस्ट किया हुआ है। और वो जानकारी आप देखें तो आपको द शूद्रा का फेसबुक पेज लाइक करना है, ना कि ग्रुप। ये एक फेसबुक ग्रुप है, क्लोज ग्रुप है, जिसको ज्वाइन करने के बाद उसका कंटेंट दिख रहा है। आ, लोग उसमें शामिल हैं, करीब दो लाख लोग, एक लाख पचानवे हज़ार से ज़्यादा लोग उसमें शामिल हैं। जबकि मेरी अपील है कि आप इस ग्रुप में शामिल ना हो कि आप फेसबुक पेज को द शूद्रा को लाइक करें, उसको फॉलो करें। वहीं आपको तमाम बहुजन समाज से जुड़ी और ज़रूरी जो खबरें हैं उसके लिंक और वीडियो कंटेंट, ग्राफिक्स, वो सब आपको वहाँ मिलेगा। तो इस ग्रुप की वजह से कम से कम हमारे बारे में आप ऐसा ना सोचें। और आ, ये लोग कौन हैं जो हमें परेशान करने की कोशिश कर रहे हैं? मतलब मैं आ, मेरी टीम, हम लोग बहुत मेहनत करते हैं कि अम्बेडकरवादी पत्रकारिता के क्षेत्र में अपनी खास पहचान बनाएं और जो बहुजन समाज से जुड़े हुए मसले हैं, वो चाहे जाति उत्पीड़न हो, आ, सरकार की जो नीतियां हैं, पॉलिसीज़ में जो डिस्क्रिमिनेशन है वो हो, या फिर जो आ, सोशल मीडिया पर जो हमारे खिलाफ अनर्गल बयानबाजी करने वाले लोग हैं, जो अपराध हैं, दलित महिलाओं से जुड़ी कोई खबर हो, उनके खिलाफ अपराध हो, ये तमाम चीज़ें हम कवर करते हैं। उस पर हमारी खास नज़र रहती है। बहुजन इतिहास, बहुजन नायक नायिकाओं से जुड़ी हुई खबरें, उनके जुड़े वीडियो, उनके जन्म दिवस पर या फिर परिनिर्वाण दिवस पर हम खास कंटेंट बनाते हैं। हम अपने लोगों तक एक अच्छा क्वालिटी कंटेंट भेजने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हमारी लड़ाई मनुवादियों से है, मनुवादी मीडिया से है और हम चाहते हैं कि हमारा कंटेंट किसी भी मामले में उनसे कम ना हो, उनको कड़ी टक्कर दे। और मुझे लगता है ये जो टक्कर हम दे रहे हैं ये उसी से घबराहट है, उसी की छटपटाहट है कि हमको परेशान किया जाए, हमको बदनाम किया जाए, डीफेम किया जाए। बहुत बार हैकिंग के प्रयास होते हैं, हमारी आईडीज़ को हैक करने की कोशिश होती है, बहुत बार शेडो बैन कर दिया जाता है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की तरफ से, बहुत बार मास रिपोर्टिंग होती है हमारे खिलाफ में, Police में एफआईआर दर्ज होती है, परेशान करने की कोशिश होती है, बाहर जाएं तो फील्ड में हमले की आशंका होती है, वहाँ पर भी खतरा बना रहता है। और यहाँ से हम बात करें तो इस तरह से हमें बदनाम करने की कोशिश है। क्या ये हमारे अपने लोग हैं जो हमसे जल रहे हैं, जल भुन गए हैं, या नहीं चाहते कि उनका बहुजनों का, दलितों का कोई अपना मीडिया हो, या फिर ये आरएसएस के या उस कहें कि मनुवादी विचारधारा के लोग हैं जो हमें बदनाम करने की साजिश रच रहे हैं, हमें परेशान करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम अपने काम को जारी ना रख पाएँ, हमें जो आप लोगों का प्यार मोहब्बत समर्थन मिलता है वो ना मिले, बदनाम हो जाएं और आप हमारे बारे में गलत एक सोच बना लें, एक छवि बना लें और हमसे दूर हो जाएं। क्या ये कोशिश है? मैं इन सभी लोगों से कहना चाहूँगा कि आप जो भी लोग हैं आप अपनी कोशिश कीजिए, हम अपनी कोशिश करेंगे, क्योंकि हम अम्बेडकरवादी हैं और संघर्षों के आदी हैं। ये तमाम चीज़ें बंद भी हो जाएंगी, हमारा फेसबुक पेज बंद हो जाएगा, यूट्यूब चैनल बंद हो जाएगा, तब हम नया कुछ शुरू कर लेंगे, हम नई तरीके से काम करेंगे। मुझे नुक्कड़ नाटक करना आता है, मैं कहीं जाकर नुक्कड़ नाटक करूँगा, हैंडबिल बांटूंगा, पोस्टर बना के चिपकाऊंगा, कहीं दूसरे किसी प्लेटफॉर्म पे मौका मिलेगा वहाँ जाकर बात करूँगा और नए तरीके से अपने लोगों के लिए काम करूँगा। तो मैं इन चीज़ों से घबराने वाला नहीं हूँ, इन चीज़ों से परेशान होने वाला नहीं हूँ। लगातार फ़ोन पर धमकियाँ मिलती हैं, लगातार मैसेंजर्स में गालियाँ मिलती हैं, कमेंट में जितनी हेट हमको मिलती है वो आप देखिए, पढ़िए हमारी टाइमलाइन पर कितनी गालियाँ हम लोगों को मिलती हैं, हमारे बारे में लोग कितना अनाप शनाप लिखते हैं। लेकिन फिर भी ये सब हमको परेशान नहीं कर सकती, क्योंकि हमारे पुरखों ने इससे भी बहुत कुछ ज़्यादा सहा है। ये तो कुछ भी नहीं है और इससे हम घबराने वाले नहीं हैं। हम लगातार अपना काम करते रहेंगे। बस मेरी अपील है आप लोगों से, जो मेरे बाबा साहब को मानने वाले लोग हैं, जो हमारे अम्बेडकरवादी आइडियोलॉजी को मानने वाले लोग हैं, न्याय, समता, बंधुता, इन सब को मानने वाले लोग हैं, उनसे मेरी अपील है कि आप इस तरह की अफवाहों से, इस तरह की फेक न्यूज़ से सावधान रहें। हमारे बारे में एक कोई छवि बनाने से पहले कृपया उसको जांच लें। हमारे नाम पर फर्जी पोस्टर, पोस्ट, वीडियोस, कंटेंट जो आता है उसको प्लीज़ वेरीफाई करें, उसको रीचेक करें। आप हमारे जो चैनल के नीचे जो नंबर चलता रहता है आप उस पर कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं। हमारे हैंडल्स को आप टैग करके ये इसके बारे में जानकारी जुटा सकते हैं, so that we can you know tell you exact what is happening around, उस पर क्या उसकी ऑथेंटिसिटी है, we can let you know about. So it's a humble request to everybody that please recheck, re-verify whatever uh, is coming to you. We are not doing this illicit thing on Facebook, that's not our group. तो इसी बात को मुझे आपसे कहना था। आप ताकत है हमारी, आप साथ बने रहेंगे तो ये इन सब से हम लड़ लेंगे और आगे बहुत सारा काम अभी हमको करना है। बहुत बहुत शुक्रिया साथियों, जय भीम।